कि अच्छा किया और वो आदमी मॉम से पैसे ले रहा होगा सिंपू हमें मॉम को तुरंट रोपना होगा यह ट्रैपिक भी अभी लगना था सिंपू कुछ करना होगा मॉम वो आदमी कहा गया कौन सा आदमी वहीं जिसे आपने पैसे दिये तुम्हें कैसे पता चला मॉम वो आदमी फ्रॉड है तो मभी बच्चे हो तुम्हें कुछ नहीं पता मुझे वर्ल्ट टॉर का बंपर ड्रॉ लगा है और बस दो चार दिन में हम लोग जाएंगे मॉम अब क्या कर रही हो हम लोग कहीं जा रहे हैं क्या मेरी लोट्री लगी है अभी से तैयारी करने हो स्विच्जलान जाने की सिंपू मैं मॉम को कैसे समझाओ कि वो एक फ्रॉड है हमें कमिशनर अंकल से बात करने चाहिए ये तो बहुत बुरा हुआ तुमने गलत आदमी का पीछा किया हाँ और अब मुझे इस बात का डर है कि कहीं वो फ्रॉड फिर से मॉम से पैसे ना मांगे इसलिए मैं चाहता हूँ कि हम कमिशनर अंकल से इस बारे में बात करें ठीक है डादी से बात करने से पहले मैं इंटरनेट पर इस गैंग के बारे में सर्च करती हूँ ये देखो चिंपू ये गैंग भूले भाली लोगों को लोटरी का लालच देकर इनसे पैसे लूटता है ऐसे कई लोग हैं जो इनके चंगुल में फस चुके हैं मुझे इस प्राब्लम को सॉल्व करना ही होगा मेरे इलाके में क्योरों की इतनी हिम्मत है कि ये सरे आम पैसे लूट रहे हैं और मेरे होते हुए ऐसा नहीं होगा मैं उन लोगों को ना उल्टा लटका करण नीचे मिर्चीज लवादूँगा पकड़ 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 और तुम लोग चिम्पू के घर का फोन टैप करो और देखो कि वो फोन कहां से आ रहा है पर साहिव अगर हम लोग फोन पर टेप लगा देंगे तो फोन बोलेगा कैसे अब एफ कूफ होए और फोन टैप करो मतलब फोन रिकॉर्ड करो हाँ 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 और पैसे लगेंगे लेकिन अभी तो मैंने 50,000 दिये थे क्या? डॉलर करेट कम हो गया इसलिए वीजा का ताम बढ़ गया है अच्छा ठीक है मैं 50,000 रुपे और लेकर आती हूँ अच्छा ठीक है समझ गए ये आदमी तो सच में बहुत लालची है बार-बार पैसे मांग रहा है लेकिन अच्छा है इसका लालच ही इसे जेल में भिजवाएगा पापा ने बताया कि तुम्हारी माम के फोन पर जो कॉल आ रही थी वो इंटरनेट से की जा रही है ये लोग बहुत ही चालाक लोग है लेकिन हम से ज्यादा चालाक नहीं है माम फिर से पैसे लेकर जा रही है तुम मेरे सिगनल का वेट करना जैसा तुमने कहा था मेरे पापा ने ये नकली नोट दिये है जिसे तुम्हें अपनी माम के असली नोट से एक्सचेंज करना है इन नोटों के जरीए हम उन तक बहुत सकते है सिंपू अपके बार कोई गड़वड नहीं होनी चाहिए चलो सिंपू तुम उधर नजर रखो और मैं इधर लगता है यही आदमी है उस पैकेज में रखे माइक से हम सारी बाते सुन पाएंगे आप चिंता मत करो मेडम आपके टिकेट और विजा कल तक मिल जाएंगे आओ फिर तो आप स्विजलेंड, यूरोप, अमेरिका, दुबई, आस्ट्रेलिया गुमेंगी आओ आओ अरे भाई साहब आपके मुँ में खी शक्कर मैं स्विजलेंड से चोकलेट ले आऊँगे और आपका मुँ मीठा कराऊँगी बस अब आप जल्दी से टिकेट और वीजा कल दे दीजेगा मुझे टिकेट और वीजा मेरी नेवर मिस्स शर्मा को भी तो दिखाना है मेरे पैसे भी आप दे दीजे ताकि मैं उनसे शॉपिंग कर सकूँ हाँ हाँ बिल्कुल लेकिन ये बताईए कि आपको पैसे गैश में चाहिए या फिर चेक चलेगा आप चेकी दे दीजे आओ आरे तो चेक आप अब भी ले लीजिए थैंक्यू सो मल भाई साहब भगवान आपको लंबी उम्र दे इस फ्रॉड वाल टूर और्गनाइजर को तो मैं पुलिस टेशन की टूर करवाऊंगा सिम्पू जल्दी चलो हमारा टागेट निकल रहा है हलो दिया मेरी लोकेशन पर नज़र रखना मैं उस कार का पीछा कर रहा हूँ तुम टेंशन मत लो मैंने पापा को इंफर्म कर दिया है वो लोग उस फेक करनसी के पाकेट में छीपे हुए माइक्रो फोन से उस आदमी पर नज़र रखे हुए है हुम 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 हाह कि हो आओ अरे देख इस शेहर में हम और नहीं रुख सकते मैंने वो चेक उस ओरत को दे दिया है वो जल्दी पुलिस के पास चली जाएगी आओ आओ लेकिन बास हमने अब तक करीब 25 लोगों को जो उल्लू बना के 20 लाग जमा किये हैं उनसे हम क्या करेंगे करना क्या है आओ हम उन पैसों से दुनिया की सेर करेंगे समझा क्या हां बहुत मज़ा आएगा अच् बहुत हो चुका हसी मज़ाग अब चुप चाब अपने आपको मेरे हवाले कर दो कौन हो तुम मैं सी बी आई ऑफिसर हूँ तुम लोगों का खेल खत्म हो चुका है तुम्हारे पास जो नोट है वो नकली है लेकिन लेकिन ये कैसे हुआ आओ तुम्हें क्या लगा सिर्फ तुम ही लोगों को उल्लू बना सकते हो मत भूनो हमारे पास तुमसे ज्यादा दिमाग है अब चुप चाप सारे पैसे मेरे हवाले कर दो अच्छा तो तुम सी बी आई ऑफिसर हो पकड़ लो इसे आओ ये नकली डारी लगा के आया है न था ठाटा दिसको भाग रहे गा करे आउनकर पेसे अचमसों सब्सक्राइब करें हम अच्छा पांग जाए खाना करें ने अच्छा न मुदेन के अच्छा पांग आउन कि अच्छा जाए है आउन आज हम तुम्हें बताएंगे हमसे पंगा लेने का अंजाम आओ आओ अब मज़ा आएगा क्योंकि हम लोग ये पैसे लेकर चले जाएंगे और पुलिस तुम्हें पकड़ेगी आओ आओ हुए हा है अ अ अ सिन्फू ये स्टाई थे दें इन पंडू वो रहा फ्राड गैंग पेटा मेरे पैसे उस आद्मी ने मुझे नगली जग दिया तुने सही कहा था कि वो आद्मी फ्राड है कोई बात नहीं मॉम आपको सच्चाई पता चल गई यही आपका एनाम है और सरफ इतना ही नहीं आपको दस लाख रुपए भी बिलेंगे आंजी और उन पैसों से आप जाओगी स्विचर लेंड लेकिन दस लाख किस बात के अब बेटा तुमने जैसी होश्यारी से ना अपड़ी मॉम के असली पैसे बदल कर उसकी जगा नकली नोट रख दिये जिसमें माइक लगा था उसी के सहारे हम उन लोगों को पकड़ सके उन लोगों पर ना पूरे देश में फ्रॉड का मामला है उन पर दस लाग का इनाम है और यह इनाम आंटी को मिलेगा हुरे यह अच्छा कर व्याँ इस सेफी ताम